हेलो एवरीवन, इस पर्टिकुलर वीडियो में हम डिस्कस करने जा रहे हैं एक बहुत ही इम्पॉर्टेंट प्रोसेस जो है पॉलीमरेज चेन रिएक्शन। ओके, इसको जनरली आप PCR के नाम से भी कई जगह आप सुनने को पाओगे। ओके, तो ये जो पॉलीमरेज चेन रिएक्शन है ये एक रिसेंटली डेवलप्ड टेक्नोलॉजी है जो कि आपके 1980 में आ, ये आया था। ओके, और इसके बारे में हम लोग आज डिटेल में डिस्कस करने वाले हैं कि ये एक्चुअली क्या है, पॉलीमरेज चेन रिएक्शन होता क्या है और उसके स्टेप्स क्या-क्या होते हैं, उनके एप्लीकेशंस क्या हैं, उसको किस तरह से कंडक्ट किया जाता है, ये सारे के सारे क्वेश्चन हम लोग आज इसी पर्टिकुलर वीडियो में डील करने वाले हैं। तो ये पॉलीमरेज चेन रिएक्शन आपके एनसीईआरटी में बायोटेक्नोलॉजी चैप्टर में दिया हुआ है और ये जो स्टेप है ये बहुत ही इम्पोर्टेंट स्टेप होता है रिकॉम्बिनेंट डीएनए टेक्नोलॉजी को बनाने के लिए और आरडीएनए बनाने के लिए। तो लेट्स सी, देखते हैं कि ये क्या होता है और इसके एप्लीकेशन हम लोग किस तरह से आरडीएनए बनाने के लिए कर रहे हैं। तो सबसे पहले तो क्वेश्चन ये आता है कि ये PCR होता क्या है, राइट। PCR होता क्या है, प्लस ये जो प्रोसेस है ये किस तरह से आरडीएनए में यूज़ होता है। तो सबसे पहला आपके दिमाग में ये क्वेश्चन आता होगा, PCR हमने अभी बोला क्या कि ये पॉलीमरेज चेन रिएक्शन होता है, राइट। तो ये पॉलीमरेज चेन रिएक्शन नाम से क्या पता चल रहा है, पॉलीमरेज। पॉलीमरेज का मतलब हम आ, आ, आप लोग अगर रेप्लिकेशन पढ़ चुके हो तो रेप्लिकेशन ऑफ डीएनए, उसमें एक एंजाइम का नाम आया होगा डीएनए पॉलीमरेज, राइट। वो क्या काम करता था एक्चुअली, पॉलीमराइजेशन ऑफ डीऑक्सीराइबोन्यूक्लियोटाइड्स, मतलब डीऑक्सीराइबोन्यूक्लियोटाइड्स को वो क्या करता था, एक के बाद दूसरे को इस तरह से जोड़ता था। तो ये क्या होता है, पॉलीमराइजेशन स्टेप, मतलब पॉलीमर का बनाना। एक एक छोटा छोटा जो मोनोमर्स होते हैं उनको जोड़ के फाइनली हमें क्या मिलता है, पॉलीमर मिलता है। तो ये जो स्टेप है PCR, ये किस तरह का स्टेप है, यहाँ पे भी क्या होता है, एक पॉलीमरेज का यूज़ होता है और वो पॉलीमरेज क्या करता है एक्चुअली एक चेन रिएक्शन करता है। ओके, यहाँ पे नाम में क्या लिखा है, पॉलीमरेज चेन रिएक्शन। वो पर्टिकुलर एंजाइम क्या करेगा, एक सीरीज ऑफ रिएक्शन करेगा और वो सीरीज ऑफ रिएक्शन में एक्चुअली क्या होता है कि एक छोटा सा डीएनए का फ्रेगमेंट, ओके, एक छोटा सा डीएनए का फ्रेगमेंट अगर मान लो हमारे पास इसके पास 10 कॉपीज प्रेजेंट हैं, तो इससे हम लोग क्या बना सकते हैं, लाखों कॉपीज बना सकते हैं। किसके थ्रू हम लोग कर सकते हैं, ये पॉलीमरेज चेन रिएक्शन के थ्रू कर सकते हैं। ओके, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट स्टेप हो जाता है इसीलिए क्योंकि हमारे पास अगर आ, किसी भी वजह से बहुत कम अमाउंट में डीएनए प्रेजेंट हो और हमें आ, उसके बहुत सारी कॉपीज़ चाहिए, राइट, तो हम लोग क्या कर सकते हैं, PCR कर सकते हैं। हम ये जानते हैं कि सेल के अंदर जो डीएनए होता है, ओके, सेल के अंदर जो डीएनए मॉलिक्यूल प्रेजेंट होता है वो क्या होता है, वो रेप्लिकेट होने के बाद वो क्या होगा, वो डबल हो जाता है।
राइट, वो सेल के अंदर होगा, मतलब वो इन वीवो कंडीशन में होता है। लेकिन हमें क्या करना है, यहाँ पे PCR में अलग क्या है रेप्लिकेशन से, ये सेल से बाहर होता है, राइट। सेल के बाहर हम लोग डीएनए को लाके उसका क्या करते हैं, कॉपी बनाते हैं, ओके। और क्या डिफरेंस हो रहा है कि ये डीएनए जब रेप्लिकेट करेगा, ओके, डीएनए जब रेप्लिकेट करता है उसके लिए क्या होता है, कई सारे एंजाइम्स यूज़ होते हैं, राइट, बहुत सारे एंजाइम्स होते हैं। और उसमें क्या होता है, सेल डिवीज़न का एक पर्टिकुलर जो फेज़ होता है, कौन सा फेज़ होता है एक्चुअली, ये एस फेज़ होता है, राइट। एस फेज़ में ही ये क्या हो सकता है, डीएनए का रेप्लिकेशन हो सकता है। बट अगर हम PCR के बात, बारे में बात करें तो इसमें हम लोग क्या कर रहे हैं, पूरा डीएनए फ्रेगमेंट का, अ, जो एम्प्लीफिकेशन हम लोग नहीं कर रहे हैं, उसका बस एक पार्ट जो कि हमें चाहिए, डिज़ायर्ड जीन जिसे हम लोग बोलते हैं, राइट। तो उस पर्टिकुलर डिज़ायर्ड जीन का हम लोग क्या कर रहे हैं, उसको एम्प्लीफिकेशन कर रहे हैं, उसका हम लोग बहुत ज़्यादा अमाउंट में कॉपी बना रहे हैं। और क्या डिफरेंस हो रहा है PCR का, वो ये है कि अगर हम लोग डीएनए रेप्लिकेशन के बारे में बात करें तो एक डीएनए जब रेप्लिकेट करेगा तो फाइनली कितने, अ, कितने डॉटर स्ट्रैंड वो बना सकता है, फाइनली वो हमेशा दो डॉटर डीएनए बनाता है। मतलब एक डीएनए जब रेप्लिकेशन, अ, करता है तो फाइनली हमारे पास दो डॉटर डीएनए आ जाते हैं, ओके। तो लेकिन PCR में क्या होता है, PCR में भी वही सेम चीज़ होगा, एम्प्लीफिकेशन में वही होगा, एक डीएनए फ्रेगमेंट जब एम्पलीफाई होगा तो फाइनली वो दो डॉटर सेल में ही होगा, लेकिन ये जो टाइम ड्यूरेशन होता है वो रिड्यूस हो जाता है PCR के केस में। मतलब अगर हम बैक्टीरियल सेल के बारे में बात करें तो बैक्टीरियल सेल में हम जानते हैं कि बैक्टीरियल सेल डिवाइड कितने मिनट में होता है जनरली, अगर ई कोली के बारे में बात करें तो 18 मिनट और, अ, रफली अगर देखें तो 20 मिनट्स, 20 मिनट में ई कोली जो होता है वो डबल हो जाता है, राइट। ई कोली बैक्टीरिया का डबल होने का मतलब क्या है, उसका अंदर जो डीएनए का कंटेंट है वो भी डेफिनेटली डबल हो रहा होगा, मतलब 20 मिनट में वो डबल हो रहा है। लेकिन यहाँ पे अगर हम PCR के थ्रू एक पर्टिकुलर डीएनए के फ्रेगमेंट को एम्पलीफाई करेंगे तो ये 20 मिनट में, अ, 20 मिनट इसके लिए नहीं चाहिए होता है, इसके लिए बहुत कम टाइम चाहिए होता है और ये जो टाइम होता है वो वेरी करता है, ओके। और इसके लिए हम क्या यूज़ करते हैं, ऑटोमेटेड मशीन्स यूज़ करते हैं। और ये जो डीएनए का रेप्लिकेशन सेल के अंदर होता है उसके लिए हमें सेल चाहिए होता है। तो PCR क्या है एक्चुअली, सेल फ्री सिस्टम में डीएनए का एम्प्लीफिकेशन करना, ओके। अगर हमारे पास एक छोटा सा, आ, बहुत कम अमाउंट में डीएनए मॉलिक्यूल्स प्रेजेंट है और हमें उसको काफ़ी ज़्यादा अमाउंट में बनाना है, जैसे कि ये कहाँ पे यूज़ आएगा, हम अभी आरडीएनए टेक्नोलॉजी डिस्कस कर रहे हैं, बायोटेक्नोलॉजी डिस्कस कर रहे हैं। तो अभी हमने कहाँ तक कंप्लीट कर लिया था, याद करो जेल इलेक्ट्रोफोरेसिस हमने कंप्लीट कर लिया था, मतलब हमें डिज़ायर्ड डीएनए जो है वो मिल गया था। लेकिन ये जो डिज़ायर्ड डीएनए है हमें इसको कहाँ पे यूज़ करना है, हमें अभी इसको वेक्टर के अंदर डालना है, राइट। और वो पर्टिकुलर वेक्टर को हमें कहाँ पे डालना होगा, होस्ट सेल में डालना होगा, ताकि वो जाके मल्टीप्लाई करे। तो ऐसा तो नहीं है कि हमें जो, हमें जो डिज़ायर्ड डीएनए मिला है वो दो तीन कॉपी ही हम लोग वेक्टर पे डालेंगे और वही वेक्टर दो तीन वेक्टर को हम लोग होस्ट के अंदर डालेंगे, ऐसा हम नहीं करने वाले हैं। हमें बहुत ज़्यादा अमाउंट में वो पर्टिकुलर कॉपी चाहिए, वो बहुत ज़्यादा अमाउंट में डिज़ायर्ड जीन चाहिए और वो पर्टिकुलर डिज़ायर्ड जीन को हम बहुत ज़्यादा वेक्टर्स में क्या करेंगे, उसको इनकॉर्पोरेट करेंगे और फाइनली हम होस्ट में उसको डाल देंगे। इसीलिए हम लोग क्या कर रहे हैं, अभी पॉलीमरेज चेन रिएक्शन यूज़ करेंगे, उसका कॉपी क्या करेंगे, इंक्रीज़ करेंगे, उसका नंबर हम लोग इंक्रीज़ करा देंगे। तो यहाँ पे देखो ये किन्होंने डेवलप किया था, एक्चुअली कैरी म्यूलिस ने ये डेवलप किया था, ओके, इन 1980। आपको यहाँ पे दिख रहा होगा कि ये जो डीएनए, ये जो टेक्नोलॉजी है ये काफ़ी रिसेंट है, 1918 में ये, 80 में ये आया था, ओके। तो नेक्स्ट देखते हैं कि ये जो PCR होता है, राइट, ये जो PCR है, यहाँ पे आपके नेक्स्ट स्लाइड में आपको दिख रहा होगा कि PCR क्यों यूज़ होता है। अभी मैंने बात किया कि हमारे पास अगर low amount of low amount of DNA present है तो फिर हम अगर उसे बहुत ज़्यादा अमाउंट में बनाने वाले हैं तो हम लोग क्या करते हैं, उसका एम्प्लीफिकेशन करते हैं PCR के थ्रू, राइट। तो ये कहाँ कहाँ यूज़ हो सकता है वो देख लेते हैं। जैसे कि फॉरेंसिक साइंस में अभी हमने बात कर रहे थे हम कि आर डी एन ए में किस तरह से इसे यूज़ करते हैं, हमें इसको एम्पलीफाई करना होता है, उसको वेक्टर में डालना होता है। लेकिन फॉरेंसिक साइंस में ये इसका भी काफ़ी ज़्यादा रोल आता है। कैसे रोल आएगा, अब मान लो कोई क्राइम सीन है, ओके, क्राइम सीन में क्या होता है, ज़रूरी नहीं है कि जो सस्पेक्ट होंगे या फिर जो क्रिमिनल होगा उसका जो सैंपल है, ओके, जैसे कि कई सारे सैंपल्स होते हैं, ब्लड सैंपल होता है जिससे कि हम लोग आइडेंटिफाई कर सकते हैं, राइट, आइडेंटिफिकेशन के लिए यूज़ होता है। हम लोग ये ऑलरेडी डीएनए फिंगरप्रिंटिंग में पढ़ चुके हैं। तो डीएनए फिंगरप्रिंटिंग के लिए क्या चाहिए होता है, डीएनए का सेगमेंट चाहिए होता है और डीएनए का फ्रेगमेंट चाहिए। तो ये जो डीएनए का फ्रेगमेंट चाहिए होता है हमें, तो ज़रूरी तो नहीं है कि जो पर्टिकुलर क्रिमिनल वहाँ पे होगा तो वो बहुत ज़्यादा अमाउंट में वहाँ पे अपना सैंपल छोड़ के जाएगा, ओके। सैंपल क्या होता है एक्चुअली, ब्लड हो सकते हैं, ओके, ब्लड सेल्स भी यूज़ हो सकते हैं, और क्या होता है, हेयर भी हो सकता है, और क्या हो सकता है, नेल भी हो सकता है। ये सब में क्या होता है, डीएनए प्रेजेंट होता है और हमें अगर एक भी फ्रेगमेंट, एक भी सैंपल कोई मिल गया, बहुत कम अमाउंट में भी अगर सैंपल मिल गया, तो हम लोग कैसे उसको डीएनए फिंगरप्रिंटिंग में यूज़ करते हैं कि बहुत कम अमाउंट में भी अगर हमें मान लो ब्लड सैंपल मिल गया तो उस ब्लड सैंपल से हम लोग क्या करते हैं, सबसे पहले डीएनए का एक्सट्रैक्शन कर लेते हैं। डीएनए एक्सट्रैक्ट करने के बाद क्या होगा, अब तो हमारे पास बहुत कम अमाउंट में डीएनए मिला है, तो उसको हम लोग क्या करेंगे, PCR के थ्रू उसका क्या कर देंगे, एम्प्लीफिकेशन कर देंगे, उसका अमाउंट हम लोग इंक्रीज करा देंगे। और अमाउंट इंक्रीज होने के बाद हम लोग क्या करेंगे, उसको डीएनए फिंगरप्रिंटिंग के थ्रू हम लोग आइडेंटिफाई कर लेंगे। ओके, तो ये था फॉरेंसिक साइंस में PCR किस तरह से यूज़ होता है। और कहाँ पे यूज़ होता है, अभी हमने देखा था आरडीएनए टेक्नोलॉजी में भी ये यूज़ होगा। ओके, और कहाँ पे यूज़ होगा, कुछ एरियाज ऑफ इकोलॉजी में भी यूज़ होता है। अब इकोलॉजी में PCR का कैसे यूज़ होगा, देखो इकोलॉजी में क्या होता है, एक ब्रांच होता है मॉलिक्यूलर इकोलॉजी। ओके, और जो हम लोग फॉसिल्स के बारे में पढ़ते हैं तो मॉलिक्यूलर हमारा पैलियोन्टोलॉजी हो गया। ओके, उनमें क्या होता है, मान लो हमें एक पर्टिकुलर सीड मिला, ओके, सीड मिला या फिर एक बहुत छोटा सा सैंपल मिला अर्थ के क्रस्ट में, जो कि क्या है, वहाँ पे बहुत एक डिग्रेडेड वाला एक छोटा सा सैंपल मिला है, वहाँ पे बहुत कम अमाउंट में डीएनए हमें मिला। तो इस पर्टिकुलर डीएनए को अगर हम लोग ये देखें कि ये किसका डीएनए है, वो हमें चेक करना है। ओके, या फिर हमें ये चेक करना है कि ये जो ऑर्गेनिज्म है या फिर ये जो प्लांट है, ये कौन से प्लांट के रिलेटिव है, मतलब एंजियोस्पर्म का है, जिम्नोस्पर्म का है, वो अगर हमें चेक करना है तो हमें क्या करना पड़ता है, डीएनए को हमें कंपेयर करना पड़ता है, राइट। जिन दो पर्टिकुलर ऑर्गेनिज्म का हमें कंपैरेटिव स्टडी करना है, उनके रिलेशंस देखने हैं, हमें क्या करना होता है, उनके डीएनए को कंपेयर करना पड़ता है। जितना ज़्यादा सिमिलैरिटीज़ आएगा उनके डीएनए के अंदर, उतना ज़्यादा वो लोग क्लोज होंगे, राइट। तो इस केस में क्या होगा, अगर हमें बहुत ही कम अमाउंट में डीएनए मिला है तो हम लोग उससे उतना एक्सपेरिमेंट्स कंडक्ट नहीं कर सकते। तो फिर हमें क्या चाहिए होगा, हमें बहुत ज़्यादा अमाउंट में उस पर्टिकुलर डीएनए चाहिए होगा, जिसके लिए हमें क्या करना होगा, जो भी सैंपल हमें मिला है उसको एम्पलीफाई करना पड़ेगा, राइट। तो ये कुछ एरियाज़ हैं जहाँ पे कि हम PCR का यूज़ देखते हैं। और भी कई सारे यूज़ होते हैं, जैसे कि हम लोग मेडिसिन्स में यूज़ करते हैं इसको, ओके, मेडिकल साइंस में इसका यूज़ है, बहुत ज़्यादा यूज़ होता है मेडिकल साइंस में। ये सब हम धीरे धीरे आगे डिस्कस करते चलेंगे, ओके। तो नेक्स्ट आता है रिक्वायरमेंट ऑफ PCR, कि PCR के लिए क्या-क्या चीज़ें चाहिए होता है। तो सबसे पहले नाम में ही आपको लिखा है कि पॉलीमरेज चेन रिएक्शन, मतलब एक एंजाइम जो कि पॉलीमराइजेशन कर रहा होगा। एंजाइम तो हमें डेफिनेटली चाहिए, ओके। पॉलीमराइजेशन किस चीज़ का होगा भाई, डीऑक्सी राइबो न्यूक्लियोटाइड्स का होगा, ओके। तो ये जो डीऑक्सी राइबो न्यूक्लियोटाइड्स का होगा, तो हमें क्या चाहिए? डीऑक्सीराइबोन्यूक्लियोटाइड्स भी चाहिए। और क्या चाहिए? डीएनए पॉलीमरेज चाहिए। डीएनए पॉलीमरेज ही क्यों? क्योंकि डीएनए का पॉलीमराइजेशन होने वाला है। उसके बाद क्या चाहिए हमें? एक टेम्पलेट डीएनए चाहिए। टेम्पलेट डीएनए क्या होता है? आप लोग रेप्लिकेशन में पढ़ चुके हो कि टेम्पलेट स्ट्रैंड्स होते हैं, राइट। टेम्पलेट स्ट्रैंड का मतलब क्या होता है? उसी पर्टिकुलर स्ट्रैंड को देख के क्या करता है डीएनए पॉलीमरेज जो है आगे इस तरह से रेप्लिकेट करता चलता है, पॉलीमराइजेशन करता चलता है। तो हम लोग ये जानते हैं कि जब डीएनए का रेप्लिकेशन सेल के अंदर होता है तो डीएनए के दो स्ट्रैंड टेम्पलेट की तरह बिहेव करते हैं। तो इस केस में भी क्या होता है, जो हमारा डिज़ायर्ड फ्रेगमेंट है, हमें जिस पर्टिकुलर फ्रेगमेंट का क्या करना है, उसका पॉलीमराइजेशन करना है, उसको हमें PCR में डालना है, उसके हमें एम्पलीफाइड प्रोडक्ट्स चाहिए, उसके भी क्या होंगे, दोनों स्ट्रैंड प्रेजेंट होंगे। Okay, DNA double stranded molecule होता है, तो ये दोनों स्ट्रैंड क्या होंगे, ये टेम्पलेट की तरह यूज़ करेंगे, यूज़ में आएँगे। ओके, तो रिक्वायरमेंट में क्या क्या हो गया, सबसे पहले तो हमें एक डीएनए पॉलीमरेज चाहिए। नेक्स्ट क्या चाहिए हमें, एक टेम्पलेट डीएनए चाहिए। नेक्स्ट क्या चाहिए हमें, प्राइमर्स चाहिए। प्राइमर्स क्यों चाहिए, इसका रीज़न भी आप लोग डीएनए रेप्लिकेशन में पढ़ चुके हो। क्या होता है, प्राइमर्स एक्चुअली जब दो स्ट्रैंड का रेप्लिकेशन होगा, सबसे पहले क्या होता है, हेलिकेज आता है। हेलिकेज इन दो स्ट्रैंड के बीच में जो हाइड्रोजन बॉन्ड्स होते हैं उनको ब्रेक कर लेता है। ब्रेक करने के बाद क्या होगा, ये स्ट्रैंड मान लो फाइव प्राइम से थ्री प्राइम हो गया और ये स्ट्रैंड थ्री प्राइम से फाइव प्राइम हो गया। तो प्राइमर कहाँ पे यूज़ होते हैं, थ्री प्राइम के एंड पे यूज़ होते हैं। और प्राइमर थ्री प्राइम के एंड पे क्यों होते हैं, क्योंकि प्राइमर्स को लेके प्राइमर्स के साथ ही हमारा जो डीएनए पॉलीमरेज होता है वो क्या करता है, न्यूक्लियोटाइड्स राइबो डीऑक्सीराइबोन्यूक्लियोटाइड्स ऐड करता चला जाता है। मतलब यहाँ पे अगर प्राइमर यहाँ पे थ्री प्राइम पे जुड़ा है तो यहाँ पे क्या करेगा, डीएनए पॉलीमरेज आएगा इस तरह से, और ये क्या करेगा, डीऑक्सीराइबोन्यूक्लियोटाइड्स को ज्वाइन करता हुआ इस तरह से आगे बढ़ता चलेगा। और यहाँ पे क्या होगा, इस तरफ से भी क्या करेगा वो, इस तरह से जोड़ता चला जाएगा, राइट। और फाइनली हमें क्या मिल जाता है, डॉटर डीएनए मिल जाता है। तो प्राइमर्स का यूज़ क्या होता है, primer actually free OH group provide करता है, किसके लिए, हमारा डीएनए पॉलीमरेज के लिए, जिसको यूज़ करके डीएनए पॉलीमरेज न्यू न्यूक्लियोटाइड्स क्या करेगा, ऐड करता हुआ चलेगा। ओके, और क्या चाहिए हमें, कुछ आयन्स चाहिए होता है, जैसे कि एम जी प्लस टू। ये जो एम जी प्लस टू होते हैं, ये डीएनए रेप्लिकेशन जब सेल में होता है तब भी ये आयन्स काम आते हैं। तो यहाँ पे भी ये क्या होंगे, वही न्यूक्लियोटाइड्स यहाँ पे काम आएँगे। ओके, नेक्स्ट देखते हैं इसके बाद एक एक करके कि क्या, किस तरह से कौन सा एंजाइम कहाँ पे यूज़ होगा। तो सबसे पहला आता है हमारा Taq polymerase. Okay, Taq polymerase क्या है एक्चुअली? ये वही डीएनए पॉलीमरेज है जो कि हम लोग PCR में यूज़ करते हैं। ओके, आप लोग जानते हो कि जब हम डीएनए का रेप्लिकेशन इन विवो होता है, सेल के अंदर होता है, तो जो एंजाइम यूज़ होता है वो कौन सा होता है एक्चुअली? डीएनए पॉलीमरेज होता है, डीएनए डिपेंडेंट डीएनए पॉलीमरेज होता है। तो ये जो डीएनए पॉलीमरेज है इसको हम PCR में यूज़ नहीं कर सकते। वो क्यों नहीं कर सकते एक्चुअली? PCR का जो टेक्निक है उसमें क्या होता है, हम बहुत ज़्यादा टेम्परेचर में उसको रन करवाते हैं, उस रिएक्शन को रन करवाते हैं। और हम लोग ये जानते हैं कि जो एंजाइम्स होता है वो टेम्परेचर सेंसिटिव होता है। तो अगर ये टेम्परेचर सेंसिटिव हुआ तो डीएनए पॉलीमरेज को अगर हम हाई टेम्परेचर में रखेंगे तो फिर ये क्या होगा, डेफिनेटली ये डिग्रेड हो जाएगा, और डिग्रेड हो जाएगा तो ये अपना फंक्शन कैरी नहीं कर पाएगा। तो इसके लिए हमें क्या चाहिए, इस पर्टिकुलर PCR में अगर हमें डीएनए को एम्पलीफाई करना है और हमें डीएनए पॉलीमरेज चाहिए तो फिर हमें क्या करना पड़ेगा, एक ऐसा एंजाइम लेना पड़ेगा, एक ऐसा पॉलीमरेज लेना पड़ेगा जो कि उस पर्टिकुलर हाई टेम्परेचर पे भी क्या होगा, वो सस्टेन कर सकता है, प्लस अपना काम भी कर सकता है। तो इसके लिए एक एंजाइम लिया जाता है जिसे टैग पॉलीमरेज बोलते हैं। और ये कहाँ से आता है एक्चुअली, ये एक बैक्टीरिया है जिससे, जिसका नाम है थर्मस एक्वाटिकस। ओके, ये जो बैक्टीरिया है थर्मस एक्वाटिकस, ये एक्चुअली कहाँ पे मिलता है, ये हॉट स्प्रिंग्स पे मिलते हैं। हॉट स्प्रिंग का मतलब आप लोग जानते हो जहाँ पे कि काफ़ी ज़्यादा हाई टेम्परेचर रहता है, नाइन्टी टू हंड्रेड डिग्री सेल्सियस रहता है वहाँ पे, उससे ज़्यादा भी हो सकते हैं, हॉट स्प्रिंग्स वेरी करते हैं हम अपने टेम्परेचर लेवल पे। तो ये जो एंजाइम है, ये जो बैक्टीरिया है, अगर उस पर्टिकुलर हाई टेम्परेचर पे वो रह रहा है तो डेफिनेटली वो जब रेप्लिकेट कर रहा है उसके अंदर जो भी एंजाइम्स प्रेजेंट है वो भी क्या होंगे, टेम्परेचर सेंसिटिव होंगे, राइट। तो ये थर्मस एक्वाटिकस के अंदर ये टैग पॉलीमरेज पाया जाता है जो कि क्या करता है, उसके सेल के अंदर डीएनए का जो रेप्लिकेशन फेनोमेनन है वो कैरी करता है। तो हमें भी क्या चाहिए, हम जब PCR करते हैं तो PCR में क्या करते हैं हम लोग, हाई टेम्परेचर मेंटेन करते हैं। तो ये हाई टेम्परेचर में हमें एक ऐसा एंजाइम चाहिए जो कि सर्वाइव करेगा। तो इसीलिए इस पर्टिकुलर बैक्टीरिया से क्या एक्सट्रैक्ट किया गया, इसका पॉलीमरेज एक्सट्रैक्ट किया गया। ये जो नाम है ये कैसे लिया गया है, ये जो टी है ये थर्मस को रिप्रेजेंट करता है और ए क्यू जो है ये एक्वाटिकस का फर्स्ट टू लेटर को ये डिनोट करता है। ओके, तो ये एंजाइम जनरली उसका जो ऑप्टिमम टेम्परेचर मान लेते हैं ये 72 डिग्री सेल्सियस ऑप्टिमम होता है। आप लोग एंजाइम अगर पढ़ चुके हो तो उसमें डेफिनेटली आपको पता होगा ऑप्टिमम टेम्परेचर क्या होता है। ये वो टेम्परेचर होते हैं जहाँ पे कि एक पर्टिकुलर एंजाइम अपना मैक्सिमम एक्टिविटी शो करता है।
राइट। उसके आगे अगर उसके आगे हम लोग जाएंगे तो अब उसका जो एक्टिविटी होता है वो क्या हो जाता है, डिक्रीज़ हो जाता है। और उससे कम टेम्परेचर में अगर लेके चलें तो वहाँ पे भी क्या होगा, उसका जो एक्टिविटी होता है वो डिक्रीज़ हो जाएगा। ओके, तो 72 डिग्री सेल्सियस, 70 से 72 डिग्री सेल्सियस जो होता है वो टैक पॉलीमरेज का अपना, अ, जो ऑप्टिमम टेम्परेचर होता है, उस पर्टिकुलर टेम्परेचर में वो सबसे ज़्यादा एक्टिव रहता है, सबसे ज़्यादा एक्टिविटी वो शो करेगा वहाँ पे। ओके, तो ये आपके सामने एक फिगर दिया हुआ है हॉट स्प्रिंग का। ओके, नेक्स्ट देखते हैं, नेक्स्ट क्या यूज़ होता है उसमें, PCR में प्राइमर्स यूज़ होते हैं। प्राइमर का काम अभी थोड़ी देर पहले हमने डिस्कस किया कि प्राइमर्स क्या होते हैं, अपना OH ग्रुप जो है वो प्रोवाइड करते हैं, राइट। यहाँ पे मान लो एक छोटा सा प्राइमर है। प्राइमर एक्चुअली क्या होता है, एक शॉर्ट सीक्वेंस होता है ओलिगो न्यूक्लियोटाइड्स का, राइट। ये 20 न्यूक्लियोटाइड्स के अप्रॉक्स होते हैं। और ये लोग क्या करते हैं, यहाँ पे अगर न्यूक्लियोटाइड्स है तो हम लोग जानते हैं न्यूक्लियोटाइड्स के पास कौन सा ग्रुप होता है, OH ग्रुप होता है, टू प्राइम OH होता है, थ्री प्राइम OH ग्रुप होता है, राइट। तो यहाँ पे कौन सा प्राइमर यूज होता है, डीएनए सीक्वेंस के प्राइमर्स यूज होते हैं, डीएनए के ओलिगोन्यूक्लियोटाइड्स यूज होते हैं। अगर आपको याद हो तो जब सेल के अंदर डीएनए का रेप्लिकेशन हो रहा होता है तो हम आरएनए प्राइमर यूज़ करते हैं। ओके, आरएनए प्राइमर यूज़ करते हैं, लेकिन यहाँ पे हम लोग डीएनए प्राइमर्स यूज़ कर रहे हैं जो कि क्या करेगा, फ्री OH ग्रुप प्रोवाइड करेगा। और इसी पर्टिकुलर OH ग्रुप को यूज़ करके हमारा जो टैक पॉलीमरेज है वो क्या करेगा, न्यूक्लियोटाइड्स इस तरह से ऐड करता हुआ चलेगा। ओके, और यहाँ पे जो प्राइमर्स यूज़ होगा वो क्या होता है, एक्चुअली टू प्राइमर्स यूज़ होते हैं, राइट। दो प्राइमर कैसे यूज़ होंगे, एक प्राइमर क्या होता है, हम जानते हैं कि जब सेल के अंदर डीएनए का रेप्लिकेशन हो रहा होता है तो एक स्ट्रैंड क्या बनता है, लीडिंग स्ट्रैंड बनता है और एक लैगिंग स्ट्रैंड बनता है, और दोनों जगह पे अलग-अलग करके प्राइमर्स यूज़ होते हैं। तो यहाँ पे भी दो प्राइमर यूज़ होंगे और वो जो प्राइमर्स होंगे उनको क्या बोला जाता है, फॉरवर्ड प्राइमर बोला जाता है और एक को क्या बोलते हैं, रिवर्स प्राइमर बोलते हैं। तो फॉरवर्ड प्राइमर और रिवर्स प्राइमर जो होता है हम इसे खुद आर्टिफिशियली सिंथेसाइज कर सकते हैं, लेकिन आप लोगों को पता होगा कि जब डीएनए रेप्लिकेशन होता है तो हम प्राइमर्स जो होता है वो आर्टिफिशियली तो डाला नहीं जाता, सेल के अंदर ही वो प्रेजेंट होता है। ओके, और जो एंजाइम होता है प्राइमेज वो क्या काम करता है, प्राइमर को ऐड कर लेता है, खुद ही ऐड करता है। ओके, वो कहाँ पे ऐड करेगा, वो जो ओरिजिन ऑफ रेप्लिकेशन होगा उस पर्टिकुलर सीक्वेंस पे जाके वो प्राइमर्स को ऐड करेगा। लेकिन ये क्या है, सेल फ्री सिस्टम है। सेल फ्री सिस्टम मतलब बाहर हम लोग कर रहे हैं, इन विट्रो सिचुएशन में कर रहे हैं। और हमें सबसे बड़ा बेनिफिट क्या है, हम जिस पर्टिकुलर जीन को एम्पलीफाई करने वाले हैं उसका सीक्वेंस हमें पता है। अब सवाल ये उठता है कि हमें सीक्वेंस कैसे पता चला जीन का। हम लोग ऑलरेडी ह्यूमन जीनोम प्रोजेक्ट के थ्रू डीएनए का सीक्वेंसिंग कर चुके हैं, राइट। अगर हम सीक्वेंसिंग कर चुके हैं तो हमारे पास हर एक जीन का सीक्वेंस पता है। ओके, हमें हर एक जीन का सीक्वेंस पता है, उसका डाटाबेस हमारे पास ऑलरेडी अवेलेबल है। तो यहाँ पे मान लेते हैं कि ये पर्टिकुलर रीजन जो है वो आ, हमें क्या करना है, इसका पॉलीमराइजेशन करना है, इसका एम्पलीफिकेशन करना है। तो यहाँ पे क्या होगा कि यहाँ एक तरफ क्या होगा, five prime five prime end होगा और थ्री प्राइम एंड होगा, और दूसरी तरफ यहाँ पे अगर थ्री प्राइम हुआ तो इधर फाइव प्राइम होगा। कि प्राइमर कहाँ पे ऐड करना होता है, थ्री प्राइम डायरेक्शन में, थ्री प्राइम के पास हमें ऐड करना पड़ता है यहाँ पे। तो ये जो सीक्वेंस है ये हमें पता होगा। अगर डीएनए का एक पर्टिकुलर सीक्वेंस पता है तो क्या हम कॉम्प्लीमेंटरिटी बेस पेयर के थ्रू उसका एक और जो स्ट्रैंड है वो नहीं बना सकते? आराम से बना सकते हैं। और यहाँ पे जो टेम्पलेट यूज़ होता है वो कौन सा, सॉरी यहाँ पे जो प्राइमर यूज़ होगा वो कौन सा होगा, डीएनए प्राइमर्स यूज़ होता है। और डीएनए प्राइमर क्या होंगे वहाँ पे, डीऑक्सी राइबोन्यूक्लियोटाइड्स का एडिशन होगा, राइट। तो ये जो यहाँ पे प्राइमर्स यूज होते हैं, दो तरह के प्राइमर यूज होंगे, एक तो होगा फॉरवर्ड प्राइमर होगा और एक कौन सा प्राइमर होगा, रिवर्स प्राइमर यूज होगा। और ये दो जो प्राइमर्स होते हैं ये हम लोग आर्टिफिशियली सिंथेसाइज कर सकते हैं। इसे कंप्यूटर के मदद से और उसके बहुत सारे उसके एप्लीकेशंस होते हैं, उनके बहुत सारे अलग-अलग उसके साइट्स होते हैं जहाँ पे कि प्राइमर डिज़ाइन किया जाता है। ओके, ये अलग ही कोर्स होता है बायो इन्फॉर्मेटिक्स का, जहाँ पे कि हम लोग प्राइमर डिज़ाइनिंग कर सकते हैं, उसके कई सारे टूल्स होते हैं। तो यहाँ पे देखो आ, दिया गया है, यहाँ पे जो डायग्राम दिया गया है आपको विजिबल हो रहा होगा। तो ये जो सीक्वेंस है ये कौन सा है, ये रीज़न जो है हमें कॉपी करना है और ये रीज़न को हमें एम्पलीफाई करना है। तो ये कौन सा हो गया एक्चुअली हमारा टेम्पलेट डीएनए स्ट्रैंड हो गया। तो सबसे पहले हमने क्या किया कि इसका प्रोसेस हम लोग देखेंगे तो इसमें परेशान होने की ज़रूरत नहीं है। हम ये जानते हैं जनरली क्या होता है कि प्राइमर कब ऐड होता है, जब सेल के अंदर भी डीएनए का रेप्लिकेशन हो रहा होता है तो सबसे पहले हेलिकेज आके क्या करेगा, दोनों जो स्ट्रैंड हो गए उसको सेपरेट कर देगा। अब सेपरेशन के बाद क्या होता है, प्राइमर का एडिशन होता है। तो इस केस में भी क्या होता है, पहले दोनों स्ट्रैंड अलग हो जाते हैं, उसके बाद क्या होता है, दो प्राइमर ऐड हो जाते हैं। यहाँ पे आपको दिख रहा होगा दो प्राइमर अलग-अलग डायरेक्शन में ऐड हैं। अब मान लो कि ये, आ, ये कौन सा डायरेक्शन होगा, ये मान लो फाइव प्राइम है और ये थ्री प्राइम, सॉरी ये वाला थ्री प्राइम है और ये वाला फाइव प्राइम है। तो ये वाला कौन सा हो जाएगा, ये थ्री प्राइम हो जाएगा और ये फाइव प्राइम डायरेक्शन हो जाएगा। तो ये प्राइमर कहाँ पे ऐड है, ये फाइव प्राइम डायरेक्शन में ऐड है। तो ये जो फाइव प्राइम डायरेक्शन में ये प्राइमर ऐड हुआ, ये फाइनली पॉलीमराइजेशन इस तरह से करता चलेगा अपना ही कॉम्प्लीमेंट्री बेस पेयरिंग के थ्रू। ओके, उसके बाद देखते हैं और क्या हमें चाहिए था, डीऑक्सी राइबोन्यूक्लियोटाइड्स चाहिए था, जो हमें पता है वो क्या काम करता है, एज ए सबस्ट्रेट काम करेगा, उसको पॉलीमराइजेशन में हम लोग यूज़ करेंगे। प्लस क्या होता है, मैग्नीशियम होते हैं, आयंस होते हैं। ओके, तो ये सारे के सारे एक्चुअली क्या होगा, इन सबको क्या किया जाता है, उनका कंसंट्रेशन डिटरमाइन किया जाता है और उसके बाद उसको क्या किया जाता है, एक जो PCR ट्यूब्स होते हैं उन PCR ट्यूब में ये सारे जो सैंपल्स हमें मिले। कौन कौन से सैंपल हो गया, template DNA, okay, template DNA हो गया। उसके बाद और क्या है हमारे पास, पॉलीमरेज है, ओके, पॉलीमरेज हो गया, टेम्पलेट डीएनए हो गया, M G plus two magnesium, okay. उसके बाद और क्या डालते हैं, प्राइमर्स ऐड होंगे, ओके। तो ये सबको एक पर्टिकुलर जो PCR ट्यूब्स होते हैं उन PCR ट्यूब्स में हमने उनको ऐड कर दिया उनके पर्टिकुलर कंसंट्रेशन से, ओके। इसके बाद हम लोग क्या करेंगे, ये जो ट्यूब है इसको हम लोग PCR मशीन में डालेंगे, ओके। और PCR मशीन में डालने के बाद क्या होगा, हम जानते हैं कि जो PCR है वो टेम्परेचर डिपेंडेंट है, वो टेम-, उसके जितने भी स्टेप्स होते हैं वो क्या होते हैं, टेम्परेचर के अकॉर्डिंग, टेम्परेचर उस स्टेप्स में वेरी करता जाता है। तो वेरी करते करते ये क्या हो जाएगा, फाइनली हमें जो टेम्पलेट डीएनए है उसका बहुत ज़्यादा कॉपीज़ हमें मिल जाएंगे। तो यहाँ पे देखो कि स्टेप्स इन PCR, PCR के क्या-क्या स्टेप्स होते हैं। सबसे पहले प्राइमर ऐड करने से पहले क्या चाहिए हमें कि ये तो जो दो स्ट्रैंड है डीएनए का जो कि हाइड्रोजन बॉन्ड से जुड़ा हुआ है, हमें इस हाइड्रोजन बॉन्ड को क्या करना है, ब्रेक करना है, राइट। और ब्रेक कैसे करेंगे हम लोग, डीएनए, अ, सेल के अंदर क्या होता था, हेलिकेज एंजाइम यूज होता था, लेकिन यहाँ पे क्या कर रहे हैं, यहाँ पे हम लोग टेम्परेचर को हाई कर रहे हैं, ओके। तो इस केस में क्या होता है, डीएनए का डीनेचुरेशन सबसे पहला स्टेप है, ओके। टेम्पलेट डीएनए जो होगा उसका हम लोग डीनेचुरेशन करेंगे। डीनेचुरेशन करने के बाद हमारे पास क्या आ जाएगा, दो स्ट्रैंड आ जाएंगे इस तरह के, राइट। ये दो स्ट्रैंड मिल गए हमें। इसके बाद क्या होता है, एनीलिंग ऑफ प्राइमर, ओके। मतलब सबसे पहला स्टेप हो गया हमारा डीनेचुरेशन, दोनों स्ट्रैंड अलग-अलग हो गए, उनके बीच में जो हाइड्रोजन बॉन्ड था हाइड्रोजन बॉन्ड ब्रेक हो चुका है। इसके बाद क्या होगा, एनीलिंग होगा। एनीलिंग का मतलब क्या है, जो प्राइमर है, ओके, दो प्राइमर हमारे पास होते हैं, एक तो फॉरवर्ड प्राइमर होता है और एक रिवर्स प्राइमर होता है। वो दोनों प्राइमर अब क्या होंगे, इस तरह से ये अटैच हो जाएंगे, उसको क्या बोलते हैं, एनीलिंग बोला जाता है। उसके बाद नेक्स्ट स्टेप क्या है, एक्सटेंशन ऑफ पॉलीन्यूक्लियोटाइड चेन। अब जैसे ही प्राइमर यहाँ पे ऐड हो गया, अब क्या होगा, हमारा जो टैक पॉलीमरेज है, टैक पॉलीमरेज अब क्या कर सकता है, इस पर्टिकुलर टेस्ट ट्यूब के अंदर जो न्यूक्लियोटाइड्स प्रेजेंट हैं, डीऑक्सीराइबोन्यूक्लियोटाइड्स, उनको यूज़ करके क्या करेगा, यहाँ पे इस तरह से पॉलीमराइजेशन करेगा और हमें दो स्ट्रैंड इजीली मिल जाएंगे, ओके। नेक्स्ट डायग्राम में आपको क्लियर हो जाएगा, पूरे स्टेप्स उसके दिए हुए हैं, इसके आगे हम लोग देखेंगे, ओके। तो, अ, यहाँ पे दिया हुआ है, फिर से देखो, जो डीनेचुरेशन होता है ये नॉर्मली 96 डिग्री सेल्सियस पे होता है, ओके। हमने ये बोला था कि जो PCR का मशीन होता है इसके अंदर मान लो यहाँ पे, अ, हम PCR के जो ट्यूब्स होते हैं वो यहाँ पे रख सकते हैं। नीचे क्या होता है, इसके मॉनिटर होता है वहाँ पे हम लोग क्या कर सकते हैं, कंट्रोल कर सकते हैं उनके टेम्परेचर्स। और क्या कंट्रोल कर सकते हैं, कितने साइकिल हम करेंगे वो भी हम यहाँ पे कंट्रोल कर सकते हैं। ओके, तो ये जो टेम्परेचर सेटिंग है किसके लिए, डीनेचुरेशन के लिए कितना डिग्री सेल्सियस चाहिए हमें, 96 डिग्री सेल्सियस चाहिए। अगर इतना टेम्परेचर हमने दे दिया तो डीएनए के दो स्ट्रैंड के बीच में जो हाइड्रोजन बॉन्ड प्रेजेंट है वो क्या हो जाएँगे, ब्रेक हो जाएँगे। ब्रेक होने के बाद फाइनली हमें क्या मिल जाएगा, यहाँ पे सिंगल स्ट्रैंडेड टेम्पलेट मिल जाएगा जिसके ऊपर की इजीली प्राइमर हमारा ऐड हो सकता है। ओके, नेक्स्ट स्टेप देखो क्या दिया है, एनीलिंग दिया है। एनीलिंग के लिए कितना टेम्परेचर चाहिए, एक्चुअली 55 टू 65 डिग्री सेल्सियस चाहिए। इतने टेम्परेचर में क्या हो जाएगा, हमारा जो प्राइमर है वो प्राइमर क्या हो जाएगा, अपने आ, दोनों एंड पे, टेम्पलेट डीएनए के दोनों एंड पे जाके ये इजीली ऐड हो जाएगा। ओके, उसके बाद एनीलिंग के बाद कौन सा स्टेप आता है, एक्सटेंशन आता है। एक्सटेंशन में कौन सा एंजाइम हमें यूज़ कर रहे हैं, टैग पॉलीमरेज यूज़ कर रहे हैं, जो कि पॉलीन्यूक्लियोटाइड चेन को क्या करता था, पॉलीमराइज करता था, राइट। उसके लिए कितना ऑप्टिमम चाहिए, 72 डिग्री सेल्सियस। हम जानते हैं कि जो टैग पॉलीमरेज है उसके लिए उसका ऑप्टिमम टेम्परेचर कितना है, 72 डिग्री सेल्सियस इसका ऑप्टिमम टेम्परेचर है। और ये टेम्परेचर में ये क्या का क्या होता है, ये मैक्सिमम एक्टिव होता है। तो इसीलिए ये इस पर्टिकुलर टेम्परेचर हम लोग सेट करते हैं किस किसके लिए, एक्सटेंशन के लिए। ओके, और ये क्या करता है, एक्सटेंशन करेगा और पॉलीमराइजेशन करेगा। और ये जो पॉलीमराइजेशन होता है वो फाइव प्राइम से थ्री प्राइम डायरेक्शन में होता है। आ, हमारे आ, जो डीएनए पॉलीमरेज है, ओके, जो डीएनए पॉलीमरेज है वो डीएनए पॉलीमरेज भी five prime to three prime direction में भी में ही क्या करता है, पॉलीमराइजेशन करता है। वही सेम जितने भी पॉलीमराइजेशन फेनोमेनन आप लोग देखोगे वो सारे के सारे five prime to three prime direction में ही होते हैं। वो ऐसा क्यों होता है, क्योंकि हम लोग जानते हैं कि जो प्राइमर होता है, ओके, प्राइमर ये मान लो five three prime to five prime एक स्ट्रैंड है डीएनए का, यहाँ पे क्या होता है, एक प्राइमर ऐड होता है थ्री प्राइम पे। ओके, थ्री प्राइम पे जो प्राइमर ऐड होगा ये कौन सा डायरेक्शन होगा, फाइव प्राइम होगा। और ये जो थ्री प्राइम एंड यहाँ पे होगा, और ये थ्री प्राइम एंड पे क्या होता है, एक ओ एच ग्रुप प्रेजेंट होगा डेफिनेटली। ओके, क्योंकि ये भी तो डीऑक्सीराइबो न्यूक्लियोटाइड का ही आ, क्या है, वही चीज़ है, ओके, न्यूक्लियोटाइड ही है। तो थ्री प्राइम ओ एच जो होता है ये ज़रूरी हो जाता है हमारा जो डीएनए पॉलीमरेज है या फिर जो टैक पॉलीमरेज है उसके लिए। क्यों इम्पोर्टेंट है, क्योंकि इसी जगह पे ये थ्री प्राइम ओ एच की जगह पे ही आके ये क्या करता है, जो न्यू न्यूक्लियोटाइड्स होते हैं उनको ऐड कर सकता है, राइट। इसी जगह पे मतलब थ्री प्राइम ओ एच तो डेफिनेटली चाहिए, और अगर थ्री प्राइम ओ एच चाहिए तो ये वाला एंड क्या होना चाहिए, ये फाइव प्राइम होना चाहिए, तब जाके तो free three prime O H group हमें मिलेगा। Three prime O H group अगर हमें मिल गया तो फिर हम क्या कर सकते हैं, उसको आगे एक्सटेंशन कर सकते हैं। उसके बाद देखते हैं यहाँ पे स्टेप्स, ये स्टेप्स किस तरह से ऑपरेट हो रहा है, ध्यान से देखना। ये सबसे पहले क्या था, देखो ये डबल स्टैंडर्ड डीएनए था, ओके। ये डबल स्टैंडर्ड डीएनए में आपको दिख रहा होगा यहाँ पे जो हाइड्रोजन बॉन्ड्स थे ये कैसे थे, ये इंटैक्ट थे, राइट। हाइड्रोजन बॉन्ड यहाँ पे जैसा एज इट इज था। उसके बाद क्या हुआ, डीनेचुरेशन हुआ। डीनेचुरेशन के लिए 96 डिग्री सेल्सियस हमें चाहिए, ओके। उसके बाद क्या हो गया है, देखो यहाँ पे, यहाँ के जो हाइड्रोजन बॉन्ड्स थे ये सारे के सारे ब्रेक हो चुके हैं, राइट। यहाँ पे क्या होता है, डीनेचुरेशन के थ्रू हाइड्रोजन बॉन्ड्स ब्रेक होते हैं। उसके लिए टेम्परेचर कितना चाहिए, 96 डिग्री सेल्सियस। उसके बाद नेक्स्ट स्टेप क्या होता है, एनीलिंग होता है, ओके। एनीलिंग और उसे क्या बोलते हैं, प्राइमर एनीलिंग। और उसके लिए टेम्परेचर 55 टू 65 डिग्री सेल्सियस हो, मतलब चाहिए होता है। और यहाँ पे क्या दिया है, 55 degree Celsius. Primer annealing में क्या होगा, जो प्राइमर्स होते हैं वो 5 प्राइम एंड पे जाके इस तरह से अटैच हो जाएंगे। दोनों प्राइमर होते हैं, फॉरवर्ड प्राइमर होगा और एक रिवर्स प्राइमर होगा। उसके बाद क्या होता है, प्राइमर का एक्सटेंशन होता है। प्राइमर एक्सटेंशन करेगा किसके थ्रू, प्राइमर एक्सटेंशन किसके थ्रू होगा, कौन से एंजाइम के थ्रू, टैक पॉलीमरेज के थ्रू हो जाएगा। तो यहाँ पे आपको दिख रहा होगा ये एरो से यहाँ पे भी नो, यहाँ पे दिया गया है इस तरह से जो डीएनए स्ट्रैंड है उसका एम्पलीफिकेशन हो गया। और फाइनली हमें देखो यहाँ पे एक साइकिल के बाद कितने डीएनए मिले, दो डीएनए हमें मिल गए, ओके। एक ये वाला डीएनए मिल गया और एक ये वाला डीएनए मिल गया। मतलब अगर एक बार PCR होता है, ओके, अगर एक बार PCR होता है तो हमें दो डीएनए फ्रेगमेंट्स मिल जाते हैं। अगर दो बार PCR होगा तो कितने मिलेंगे, फोर मिल जाएंगे, ओके। इसी तरह से इसके जो साइकिल्स होते हैं ये क्या होते हैं, इसी तरह से हम इसके नंबर्स कैलकुलेट कर सकते हैं। मतलब हमें जितना चाहिए, जितना अमाउंट ऑफ हमें डीएनए चाहिए उसके अकॉर्डिंग कितना PCR चाहिए होगा वो हम लोग डिटरमाइन करते हैं और पहले से उस पर्टिकुलर मॉनिटर पे हम लोग उसको सेट कर देते हैं कि हमें कितने साइकिल चाहिए। अब देखो यहाँ पे क्या हो गया, एक साइकिल कंप्लीट हो गया, ओके, दो डीएनए स्ट्रैंड, दो डॉटर डीएनए हमें मिल गया। अब ये साइकिल कंप्लीट है। इसके बाद क्या होता है, फिर से, ओके, फिर से क्या होगा, ये साइकिल रिपीट होगा। रिपीट कैसे होगा, ये जो दो डीएनए स्ट्रैंड मिले हमें, ये दो डीएनए स्ट्रैंड अब क्या होंगे, ये टेम्पलेट की तरह बिहेव करने लगेंगे, राइट। ये टेम्पलेट की तरह बिहेव करेंगे। सबसे पहले क्या होगा, इन दोनों में डीनेचुरेशन होगा। डीनेचुरेशन होने के बाद फिर क्या होगा, इनमें एनीलिंग होगा और एनीलिंग के बाद क्या होगा, यहाँ पे इस तरह से एक्सटेंशन हो जाएगा, ओके। तो ये जो होता है ये साइकिल रिपीट होता चलता है जनरली 20 टू 25 टाइम्स। और फिर हमारे रिक्वायरमेंट के अकॉर्डिंग इसको हम लोग क्या कर सकते हैं, एम्पलीफाई कर सकते हैं और फाइनली हमें बहुत ज़्यादा अमाउंट में डीएनए मिल जाता है।
यहाँ पे देखो पॉलीमरेज चेन रिएक्शन का बहुत ही अच्छा डायग्राम यहाँ पे दिया हुआ है। ओवरऑल प्रोसेस को इन्होंने एक्सप्लेन किया है यहाँ पे। सबसे पहले ये कौन सा था, हमारा ओरिजिनल डीएनए था। ओके, सबसे पहले डीनेचुरेशन हुआ, दोनों स्ट्रैंड अलग हो गए। अलग होने के बाद ये कौन सा स्टेप है, ये एनीलिंग स्टेप हो गया। ओके, एनीलिंग स्टेप के बाद एक्सटेंशन हो गया। एक्सटेंशन के बाद क्या हुआ, हमें जो डॉटर डीएनए मिल गए। ओके, ये डॉटर डीएनए हमें मिल गया, दो डीएनए, एक डीएनए यहाँ पे था, एक डीएनए से यहाँ पे एक मिल गया और यहाँ पे एक मिल गया। फिर से ये क्या होगा, साइकिल रिपीट होगा, तो ये वाला जो फ्रेगमेंट है ये अलग हो जाएगा और ये वाला जो फ्रेगमेंट है ये अलग हो जाएगा। ओके, इसके साथ फिर से एक न्यू डॉटर डीएनए बनेगा, इसके साथ फिर बनेगा, मतलब यहाँ तक क्या है, यहाँ तक वन साइकिल था और यहाँ से फिर से क्या हो रहा है, ये सेकेंड साइकिल स्टार्ट हो रहा है। ओके, तो इसी तरह से जो पॉलीमरेज चेन रिएक्शन है वो चलता है और PCR इसी तरह से परफॉर्म किया जाता है। आप लोगों को अभी पता चल रहा होगा कि इसको पॉलीमरेज चेन रिएक्शन क्यों बोलते हैं। चेन रिएक्शन इसलिए क्योंकि आपको दिख रहा है कि ये चेन है, एक के बाद एक, एक के बाद एक, इस तरह से ये चलता जाएगा। ओके, तो how many number of fragments are formed, ये कभी-कभी एंट्रेंस में आपके क्वेश्चंस आ जाते हैं कि कितने नंबर ऑफ फ्रेगमेंट फॉर्म होते हैं। तो उसका एक, उसका एक क्या है फॉर्मूला होता है, टू पावर एन यूज़ कर सकते हो आप लोग। इसका मतलब क्या है, ये फॉर्मूला कैसे यूज़ होता है देखना। अगर वन साइकिल ऑफ PCR हुआ, अगर वन साइकिल ऑफ PCR हुआ तो कितने नंबर ऑफ फ्रेगमेंट्स बनेंगे, two power one equals to two बनेगा। अगर टू साइकिल ऑफ PCR हुआ तो, अगर दो साइकिल ऑफ PCR हुआ तो कितना बनेगा, टू पावर टू, यहाँ पे फोर मिलेंगे। ओके, अगर फोर साइकिल ऑफ PCR हुआ तो, अगर हम सेट करेंगे फोर साइकिल ऑफ PCR तो क्या होगा, टू पावर फोर आ जाएगा यहाँ। इसी तरह से हम लोग क्या कर सकते हैं, कितने नंबर ऑफ, अ, कितने नंबर ऑफ PCR साइकिल चाहिए एक पर्टिकुलर अमाउंट ऑफ डीएनए को बनाने के लिए, वो हम लोग कैलकुलेट कर सकते हैं। ये कभी-कभी क्वेश्चन आपके पूछ लिया जाता है, हालांकि बहुत रेयर है लेकिन कभी-कभी ये आ जाता है क्वेश्चन। ओके, अब तो हमें मिल गया, आ, अब तो हमें क्या मिल गया, बहुत ज़्यादा अमाउंट में डीएनए मिल चुका है। तो ये जो डीएनए मिला, अब इसे विजुअलाइज हम लोग कैसे करेंगे, देखेंगे कैसे, क्योंकि डीएनए जो है वो नेकेड आई में तो विजिबल होने वाला नहीं है, राइट। तो इसे हमें विजुअलाइज करना पड़ेगा। और हम लोग जानते हैं कि जो डीएनए फ्रेगमेंट्स होते हैं उनको सबसे पहले क्या किया जाता है, सेपरेट करते हैं। और सेपरेट किसके थ्रू करते हैं, जेल इलेक्ट्रोफोरेसिस के थ्रू। तो यहाँ पे भी हम क्या कर सकते हैं, जो भी डीएनए प्रोडक्ट है उसको हम लोग, अ, PCR रिएक्शन वाले जो भी प्रोडक्ट मिलेंगे हम उससे क्या कर सकते हैं, जेल इलेक्ट्रोफोरेसिस के थ्रू उसे सेपरेट कर सकते हैं और उसको विजुअलाइज कर सकते हैं। वो कैसे हुआ देखना, यहाँ पे जेल है ये, ओके, ये कौन सा जेल है हमारा, एगरोज जेल। ओके, ये हो गया एगरोज जेल। और इस पर्टिकुलर एगरोज जेल में देखो दो यहाँ पे वेल बने हुए हैं, हम जानते हैं इन्हें हम क्या बोलते हैं, वेल बोलते हैं, राइट। तो ये दो वेल जो बने हुए हैं, सबसे पहला वेल में क्या रखा गया है, डीएनए लैडर।
हमने डिस्कस किया है जेल इलेक्ट्रोफोरेसिस में लैडर क्या होता है कि उसमें हर एक मॉलिक्यूलर वेट का जो डीएनए सीक्वेंसेस हैं वो यहाँ पे डाला जाता है। जैसे कि यहाँ पे देखो ये वाला जो लैडर है सबसे पहला फ्रेगमेंट में यहाँ पे 500 बेस पेयर वाले फ्रेगमेंट हैं, नेक्स्ट में 400 बेस पेयर वाले हैं, 300 है, 200 है और 100 है। इसके बाद दूसरा वाला जो वेल है वहाँ पे हम क्या डालेंगे, PCR रिएक्शन का जो प्रोडक्ट है उसको हम लोग डालेंगे। मतलब मान लो इस पर्टिकुलर PCR ट्यूब में हमारे पास ये मिक्सचर आ गया, हमने PCR कर लिया, एम्प्लीफिकेशन हो गया, एम्प्लीफिकेशन के बाद हमें ये प्रोडक्ट मिल गया। तो ये जो हमें प्रोडक्ट मिला हम इसको क्या करेंगे, इस पर्टिकुलर सेकेंड वेल में इसको डालेंगे। इसको डालने के बाद क्या होगा देखना, क्योंकि यहाँ पे जितने भी, जितने भी हमारे पास डीएनए फ्रेगमेंट बने हैं वो एक ही पर्टिकुलर बेस पेयर के बने होंगे। क्यों? क्योंकि एक ही सेगमेंट तो रिपीट हुआ है, मतलब एक ही सेगमेंट तो एम्पलीफाई हुआ है। अब मान लो ये मान लो हमारा डिजायर्ड जीन था जो कि, जो कि हमारा 400 बेस पेयर का था, ओके। ये अगर 400 बेस पेयर का था तो इससे जितने भी डॉटर, डॉटर स्ट्रैंड और डॉटर डीएनए बने होंगे वो सारे के सारे 400 बेस पेयर के ही तो होंगे, राइट। तो यहाँ पे इस पर्टिकुलर PCR ट्यूब के अंदर जितना भी डीएनए है वो सारे के सारे क्या होंगे, 400 बेस पेयर के डीएनए मॉलिक्यूल्स होंगे। तो हम लोग जैसे ही इस सेकेंड वेल पे इस डीएनए, इस PCR रिएक्शन मिक्सचर को डालेंगे तो क्या होगा, वही 400 बेस पेयर का जो डीएनए लैडर है उसी के पास ये क्या हो जाएगा, उसी के पैरेलली ये जाके एडजेसेंटली पैरेलली वहाँ पे जाके रुक जाएगा, राइट। क्यों? क्योंकि ये जो एरिया है वहाँ पे 400 बेस पेयर वाले रह रहे हैं। तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, हमारा जो पीसीआर पीसीआर मिक्सचर है वो उसके सारे कंटेंट यहाँ पे आ जाएंगे, ओके। उसके बाद क्या कर सकते हैं हम, इसको जेल को एल्यूशन करते हैं। एल्यूशन के बाद, सॉरी एल्यूशन नहीं, हम इसको अगर देखना चाहें तो हम लोग एथिडियम ब्रोमाइड मीडियम में इसको देख सकते हैं यूवी रेस के थ्रू, ओके। उसके बाद देखो नेक्स्ट क्या है, एप्लीकेशंस ऑफ PCR. एप्लीकेशन हम लोग थोड़ा बहुत डिस्कस कर चुके हैं, कहाँ पे यूज़ होता है ये, फॉरेंसिक साइंस में यूज़ होता है, ओके, आरडीएनए टेक्नोलॉजी में यूज़ होता है, इकोलॉजी में हम लोग यूज़ कर सकते हैं, जीन सीक्वेंसिंग में यूज़ होता है, फॉसिल के स्टडी में यूज़ होता है। फॉसिल के स्टडी में मतलब जिस तरह से हम लोग, हम लोग को मान लो कोई, कोई एक फॉसिल मिला तो उसका रिलेशनशिप्स हमें स्टडी करना है, जीन का सीक्वेंसिंग करना है हमें। सीक्वेंसिंग करना मतलब एक पर्टिकुलर जीन अगर हमें मिला और हमें उसका सीक्वेंस नहीं पता है तो उसका हम सीक्वेंसिंग भी कर सकते हैं। अगर सीक्वेंसिंग करना है तो हमें क्या करना पड़ेगा, वो जो पर्टिकुलर डीएनए का फ्रेगमेंट है उसको सबसे पहले एम्पलीफाई करके उसका नंबर हम लोग इंक्रीज कराएंगे, और नंबर इंक्रीज करने के बाद क्या करेंगे हम लोग उसमें एक्सपेरिमेंटली जीन का सीक्वेंसिंग हम लोग कर सकते हैं।
तो यहाँ पे आपके सामने एक डायग्राम दिया होगा, ये किसका है एक्चुअली, ये हम फॉरेंसिक फॉरेंसिक में किस तरह से यूज़ करते हैं उसके लिए एक छोटा सा डायग्राम दिया है। ये आप लोग डीएनए फिंगरप्रिंटिंग अगर पढ़ चुके हो तो उसके अंदर भी एनसीईआरटी के अंदर ये डायग्राम दिया हुआ है, एज इट इज़ नहीं दिया है लेकिन इसी के सिमिलर डायग्राम दिया हुआ है डीएनए फिंगरप्रिंटिंग में। तो यहाँ पे देख लेते हैं कि क्या है। सबसे पहले हम लोग एक डीएनए लैडर लिए हैं, ओके। हर एक बेस पेयर, हर एक जो फ्रैगमेंट होगा उसके लिए उसके लिए इस पर्टिकुलर वेल में क्या होगा, इस पर्टिकुलर वेल में हमारे पास हर एक बेस पेयर का जो डीएनए लैडर है वो प्रेजेंट होगा, डीएनए सीक्वेंस है वो प्रेजेंट हो जाएगा। उसके बाद नेक्स्ट वेल पे क्या ले रहे हैं हम लोग, DNA from crime scene. Crime scene में जो डीएनए मिला, हमने सबसे पहले उसका क्या किया, PCR किया, ओके। PCR करने के बाद उस वो डीएनए क्या हो गया, वो एम्पलीफाई हो गया। तो एम्पलीफाई होने के बाद जो प्रोडक्ट हमें मिला उसको हमने कहाँ डाला, ये सेकेंड वेल पे डाला। उसके बाद हमें तो नहीं पता कि कौन, कौन क्रिमिनल है, राइट, कुछ सस्पेक्ट्स होंगे हमारे पास, तो वो सस्पेक्ट्स को हम लोग क्या करेंगे, मान लो हमारे पास तीन सस्पेक्ट हैं, तो ये तीन सस्पेक्ट का जो डीएनए सैंपल है उसका भी क्या करेंगे हम लोग, एम्पलीफिकेशन करेंगे। एम्पलीफिकेशन के बाद ये जो वेल है यहाँ पे सस्पेक्ट नंबर वन, ये सस्पेक्ट नंबर टू और ये इस वेल में सस्पेक्ट नंबर थ्री का जो डीएनए सैंपल है उसको हम लोग डाल देंगे। इस केस में क्या करते हैं हम, पूरा का पूरा जो डीएनए मॉलिक्यूल है उसका हम लोग क्या कर सकते हैं, आ, वो पूरा का पूरा भी कर सकते हैं, और क्या कर सकते हैं हम वीएनटीआर का भी कर सकते हैं। आप लोग अगर डीएनए फिंगरप्रिंटिंग पढ़ चुके हो तो ये आपको समझ में आ रहा होगा कि डीएनए फिंगरप्रिंटिंग में हम लोग रिपीटेटिव डीएनए को यूज़ करते हैं, राइट। तो वो जो रिपीटेटिव डीएनए है वही लिया गया है यहाँ पे, और जो डीएनए क्राइम सीन है, क्राइम सीन से जो सैंपल लिया गया है उस सैंपल को उठा के सबसे पहले हम क्या किए, उसका जो रिपीटेटिव डीएनए है उसको सेपरेट किए और वो रिपीटेटिव डीएनए को एम्पलीफाई किए, ओके। और रिपीटेटिव डीएनए को एम्पलीफाई करने के बाद यहाँ पे हम इसको डाले हैं। उसके बाद जो सस्पेक्ट्स हैं उनके भी रिपीटेटिव डीएनए को हम लोग यहाँ पे डाले हैं। तो यहाँ पे क्या मिल रहा है देखना ध्यान से, यहाँ पे जो लेन है, ओके, सबसे पहले में, सबसे पहला जो वेल है वो, सबसे पहले वेल में क्या डाला है हमने, यहाँ पे डीएनए लैडर प्रेजेंट है। सेकंड वेल में हमने क्या डाला है, जो क्राइम, जो आ, हमारे पास डीएनए फ्रॉम क्राइम सीन है, क्राइम सीन से जो डीएनए मिला है वो डाला है। तो वो जो डीएनए है क्राइम सीन का डीएनए, वो जितने पर्टिकुलर बेस पेयर का होगा वो क्या होगा, उसी के पैरेलल, उसी डीएनए लैडर के पैरेलल जाके रह जाएगा, ओके। उसके बाद हमारे पास तीन और सस्पेक्ट्स हैं, वो जो तीन सस्पेक्ट्स हैं उनके डीएनए में अगर वो पर्टिकुलर सीक्वेंस प्रेजेंट है तो वो कहाँ आ जाएगा, उसी के पैरेलल आ जाएगा, ओके। तो यहाँ पे देखो, यहाँ पे आपको दिख रहा होगा कि ये, ये जो सेकंड वाला, ओके, सबसे पहला वाला जो है, सबसे पहला वाला सस्पेक्ट जो है, सबसे पहला वाला सस्पेक्ट का जो डीएनए है वो कहाँ पे रुक रहा है, 300 बेस पेयर पे जाके पैरेलली वहाँ पे स्टे कर रहा है। लेकिन सेकंड वाला जो सस्पेक्ट है उसका कहाँ पे स्टे कर रहा है देखना, उसका कर रहा है 300 बेस पेयर पे भी कर रहा है और 200 बेस पेयर पे भी कर रहा है। लेकिन सस्पेक्ट नंबर थ्री जो है उसका क्या कर रहा है, जो उसका डीएनए फ्रेगमेंट्स हैं वो 200 बेस पेयर पे जाके उसके पैरेलली वो रुक रहा है लेन पे। तो हमारा जो, हमें जो क्राइम सीन से सैंपल मिला था वो कितने बेस पेयर का था, वो 200 बेस पेयर का था। तो हमें क्या मिला कि ये जो सस्पेक्ट नंबर थ्री है उसके पास क्या है, एग्जैक्टली वही 200 बेस पेयर वाला सीक्वेंस प्रेजेंट है, वही सेम चीज़ प्रेजेंट है। ओके, लेकिन सस्पेक्ट नंबर टू आप लोग के दिमाग में आ सकता है कि इसके पास भी तो एक 200 बेस पेयर वाला फ्रेगमेंट है, लेकिन इसके पास क्या है, 300 बेस पेयर का भी फ्रेगमेंट है। तो हम लोग क्या कर सकते हैं, उसको आ, वो वो क्या हो सकता है, वो हमारा जो सस्पेक्ट वो हमारा क्रिमिनल नहीं हो सकता। क्यों? क्योंकि उसके साथ साथ क्या है, उसके पास और भी कई सारे अलग अलग फ्रेगमेंट पाए जाते हैं। लेकिन सस्पेक्ट नंबर थ्री का एग्जैक्टली मैच हो रहा है हमारा जो क्राइम सीन में जो सैंपल हमें मिला था। तो एग्जैक्ट मैचिंग हमें ढूंढना है, ना कि थोड़ा बहुत इधर उधर हो। ओके, पूरा मैच करेगा। क्यों? क्योंकि जो डीएनए एक पर्टिकुलर इंडिविजुअल का मान लो, अगर हमारा हेयर के, हेयर में जो डीएनए मॉलिक्यूल प्रेजेंट है, ओके, हेयर के सैंपल में जो डीएनए मॉलिक्यूल प्रेजेंट होगा वही क्या होगा, नेल का अगर सैंपल हमें कहीं भी मिला तो हम इस दो, ये दोनों क्या होंगे, एग्जैक्टली मैच करेंगे। तो हमें क्या ढूंढना है यहाँ पे, एग्जैक्ट मैचिंग ढूंढना होता है। ओके, तो इसके बाद होप कि आप लोगों को क्लियर होगा यहाँ पे PCR में क्या क्या हो रहा है। एक बार इसको समराइज़ कर लेते हैं। तो हमने क्या देखा PCR में, सबसे पहले क्या देखा, उसके PCR क्या होता है देखा। ओके, PCR क्या होता है, क्यों यूज़ होता है PCR, प्लस उसमें और क्या देखा हमने, रिक्वायरमेंट्स क्या क्या होते हैं। सबसे पहले टैग पॉलीमरेज आया, ओके, टैग पॉलीमरेज, फिर और क्या हो सकता है यहाँ पे, प्राइमर्स होते थे, ओके, प्राइमर्स हो गया, टैग पॉलीमरेज हो गया। फिर हमारे पास टेम्पलेट डीएनए हमें चाहिए, राइट, टेम्पलेट डीएनए चाहिए, आयॉन्स चाहिए थे इससे, इसमें। तो ये सारे होते हैं कुछ रिक्वायरमेंट्स। उसके बाद इसके स्टेप्स हमने देखे थे। स्टेप्स क्या होते हैं, तीन स्टेप होते हैं। सबसे पहला स्टेप होता है हमारा डीनेचुरेशन, राइट। डीनेचुरेशन में क्या होता है, जो डबल स्टैंडर्ड डीएनए होता है उसके हाइड्रोजन बॉन्ड को हाई टेम्परेचर में उसको, उसका ब्रेकडाउन किया जाता है। डीनेचुरेशन के बाद क्या होता है, प्राइमर का एनीलिंग होता है, वहाँ पे प्राइमर जाके अटैच हो जाते हैं और एनीलिंग के बाद क्या होता है, एक्सटेंशन होता है। तो ये तीनों स्टेप जो है वो आपके दिया हुआ है, एनसीईआरटी में दिया हुआ है, डायग्राम के साथ दिया हुआ है। ये क्वेश्चन कभी-कभी थ्री मार्क क्वेश्चन में आ जाता है, तो आपको इस डायग्राम के साथ आपको पूरी तरह से इसको एक्सप्लेन करना पड़ेगा। ओके, यहाँ पे सबसे इंपॉर्टेंट एंजाइम जो होता है वो टैग पॉलीमरेज होता है। क्यों? क्योंकि ये 72 डिग्री सेल्सियस इतना हाई टेम्परेचर पे भी ये सर्वाइव करके क्या कर सकता है, डीएनए का रेप्लिकेशन कर सकता है। होप कि यहाँ तक आपको आज समझ में आ गया होगा इस पर्टिकुलर वीडियो में।
अगर कहीं समझ में नहीं आया होगा या फिर कोई और डाउट होगा तो आप लोग मुझसे क्लियर कर सकते हो। So thank you so much. आगे हम नेक्स्ट वीडियो में इसके बायोटेक्नोलॉजी का नेक्स्ट पार्ट हम लोग डील करेंगे, क्लोनिंग वैक्टर्स के बारे में हम लोग पढ़ेंगे। तो stay tuned for that particular update. Thank you.